नमस्कार दोस्तों, सक्सेस पॉइंट यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज करंट अफेयर्स अर्थात रुक्मणी जो है प्रकाशन का ये चौथा सेट है, जो कि 20 प्रश्नों का कुल संग्रह है, जो कि ये लगातार सीरीज चल रहा है। तो आज 50 सेट का सीरीज चलेगा, जो कि आज चौथा सेट है। तो दोस्तों डायरेक्ट चलते हैं क्वेश्चन पे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है new radical approach in inter interdisciplinary interdisciplinary research नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों option C, option C sorry option C हो जाएगा दोस्तों इसका आंसर। ऑप्शन सी आ गया, ऑप्शन सी दोस्तों ध्यान देंगे, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस देश ने इस साल नवंबर तक दुनिया का पहला खनन रोबोट अंतरिक्ष में भेजने की घोषणा की है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों चीन। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस शहर को राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो एनसीआरबी के अनुसार महिलाओं के खिलाफ अपराध में नंबर एक स्थान दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों दिल्ली। दिल्ली में जो अपराध ब्यूरो है, महिलाओं के खिलाफ जो अपराध करते हैं लोग, उसमें दिल्ली का नंबर एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है परमाणु हथियारों के संपूर्ण उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस अंतर्राष्ट्रीय दिवस प्रत्येक वर्ष जो है किस तिथि को मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 26 सितंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश का पहला गिद्ध संरक्षण प्रजनन केंद्र राज्य के किस जिले में स्थापित किया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चित्रकूट जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रेज 2020 शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया। रेज 2020 किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों कृत्रिम बुद्धिमत्ता से, कृत्रिम बुद्धिमत्ता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश द्वारा गहन सामुदायिक सर्वेक्षण अभियान आयोजित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों छत्तीसगढ़ राज्य ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनंत कुमार सुरेंद्र रायदेव का निधन हो गया, इन्होंने किस उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य किया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात राज्य में। गुजरात के उच्च न्यायालय के रूप में अनंत कुमार सुरेंद्र रायदेव का निधन जो हुआ है उसने गुजरात उच्च न्यायालय में काम किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने भौतिकी में 2020 का नोबेल पुरस्कार जीता है? तो रोजर पेनरोज, रेनहार्ड गेजेल एवं एड्रिया गेज, ये तीनों मिलकर जो जीता है भौतिकी में नोबेल पुरस्कार। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्टेरॉयड माइनिंग के उद्देश्य से अंतरिक्ष में रोबोट भेजने वाला प्रथम देश कौन है? तो यह अनुमान से भी दोस्तों समझ सकते हैं तो ये चीन हो जाएगा, तो इसका आंसर करेक्ट हो जाएगा चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहा वर्लपूल आकाशगंगा का दूसरा नाम क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों M fifty one, M fifty one. Next question है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, काकीनाडा काजा हेतु भौगोलिक संकेत अर्थात जी I tag के लिए निम्न में से किस परिवार ने आवेदन किया है? तो यह हो जाएगा कोटिया परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने वियना संधि के किस आर्टिकल के तहत कुलभूषण जाधव का मामला अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में उठाया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पचासी, आर्टिकल पचासी के अनुसार उठाया है यह सवाल न्यायालय में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाटो का नया सदस्य देश कौन बना है? तो नाटो का नया सदस्य देश बना है मैसिडोनिया। उत्तरी मैसिडोनिया होता है लेकिन मैसिडोनिया सिर्फ लिखा है, तो उत्तरी मैसिडोनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पर्यावरण सूचकांक 2020 के अनुसार भारत का स्थान क्या है? तो पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में भारत का स्थान 168 अर्थात एक सौ अड़सठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला ई कचरा क्लिनिक कहाँ पर स्थापित किया गया? तो देश का पहला ई कचरा क्लिनिक भोपाल में अर्थात छत्तीसगढ़ में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेलगाम विवाद किन दो राज्यों के बीच है? तो बेलगाम विवाद जो चल रहा है वो महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच चल रहा है, महाराष्ट्र और कर्नाटक के बीच। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, N Shri N K Singh, Shri N K Singh जो है पंद्रहवें वित्त मंत्र वित्त आयोग के अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष निर्धारित किया गया है? तो ये पाँच वर्ष तक निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात में डायनासोर की मौजूदगी बताने वाले लखनऊ निवासी किसे भूविज्ञान के केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय ने प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अवार्ड 2020 के लिए चुना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों अशोक साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है और अंतिम क्वेश्चन है दोस्तों कि किस राज्य ने international institute of advance virology के पहले फेज का उद्घाटन कर दिया है? तो यह है जाएगा दोस्तों केरल। तो दोस्तों ये फटाफट जो है ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, उसका यह चौथा पार्ट था। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा तो दोस्तों आप कमेंट करके ज़रूर बताएंगे और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगला सीरीज पाँचवां लेकर। तो धन्यवाद।